देख रहे हैं ये सब जो है सो पुराने जमाने के पैसे हैं। जो भी लोग भगवान का लूटने का कोशिश करते हैं, मैं आपको चेतावनी दे दूं कि आपकी बरकत कभी नहीं हो सकती है, आपके विनाश के अलावा कुछ भी नहीं होगा। ये शायद 1905 ईस्वी का है, देख रहे हैं ये 1905 ईस्वी का है। और
ये मंदिर नौ पाषाण काल का है, जो पंचानवे सौ वर्ष पुराना मंदिर है।
मतलब नवपाषाण काल के युग से मंदिर है ये।
का ही मंदिर है। हाँ हाँ, तो पंचानवे सौ वर्ष पुराना मंदिर है। कहा गया है कि पाषाण काल में जो लोग कोई भी पालतू जानवर को लेते थे ना, तो उनके साथ ही उनको दफनाया जाता था। तो एगो सामने बगधरू बाबा हैं, वो बाघ को पकड़ के समाधि लिए हैं। इससे पता चलता है कि ये मंदिर नौ पाषाण काल का है। और
दोस्तों अभी मैं बिहार के समस्तीपुर जिलांतर्गत सरायरंजन प्रखंड के एक ऐसे जगह पे हूं जिस जगह के बारे में, जिस जगह के ऐतिहासिकता के बारे में मैं आपको बताऊंगा तो आप भी आश्चर्यचकित हो जाएंगे। हमारे सामने में आप देख रहे हैं ये सब पैसा रखा हुआ है और ये उस जमाने का पैसा है जब हमारा देश आजाद भी नहीं हुआ था। 1947 में हमारा भारत देश आजाद हुआ है, उससे पहले समय का भी ये पैसा है और उसके बाद के समय का भी पैसा है। ये एक प्रमाण है इस जगह के ऐतिहासिकता का, ये एक प्रमाण है जो यहाँ के जगह के बारे में, इस जगह के महत्व के बारे में मैं आपको बताऊंगा तो आपको भी आश्चर्य होगा। हमारे सामने में देख रहे हैं, हमारे साथ यहाँ पे देख रहे हैं बहुत सारे हमारे युवा भाई हैं, इस मंदिर के पुजारी हैं जिस मंदिर में मैं अभी मौजूद हूँ। यहाँ पे समाज सेवी गुंजन भैया भी हैं। बहुत सारी चर्चा हम करेंगे इस मंदिर के बारे में, इस मंदिर के वर्तमान दुर्भाग्य के बारे में, तो इन सबों पे हम लोग चर्चा करेंगे। उससे पहले आपको बता दूं, थोड़ा सा मैं हमारी छायाकार से निवेदन करूंगा, आप पास आइए। और ये जो देख रहे हैं ये सब जो है सो पुराने जमाने के पैसे हैं। आप ये सब देख रहे हैं ये अलग अलग पैसे हैं, एक पैसे हैं, एक नए हैं। अच्छा, ये ये अभी तक संभाल के कैसे रखे हैं आप?
इस, इससे बड़ा लगाव है जिसको संचित एगो धरोहर के रूप में इसको रखे हुए हैं, जो ये स्थान का ये विरासतें समझिए जे अब के नव के युग में जो है से यही सब।
अच्छा, ये आपको मिला कैसे? यहाँ पे जो पहले से पुजारी जी थे उनके द्वारा मिला?
हाँ हाँ, वही जो है से अस्थाई रूप से यहाँ पर रखा हुआ था। ये इसी मटकुरी में ये पैसा जो है से रखा रहता है।
जी जी। मतलब यहाँ पे मैं बताऊं आपको, ये देख रहे हैं ये आ, तीन पैसा है। ये ये पहले के जमाने में ऐसा तीन पैसा हुआ करता था। और मैं आपको बता दूं, ये देख रहे हैं आप, ये शायद एक पैसा है, एक पैसा है जो 1968 का है। यहाँ पे आप ये देख रहे हैं, ये शायद 1905 ईस्वी का है। देख रहे हैं ये 1905 ईस्वी का है। और ये क्या है गुंजन भैया, कुछ समझ में आ रहा है आपको?
उन्नीस सौ पाँच ईस्वी का है।
अंग्रेज टाइम का है। और ये क्या है, यहाँ पे देख रहे हैं इसमें वन क्वार्टर लिखा हुआ है और ये 1934 ईस्वी का, ये भी देश आजाद से पहले का पैसा है।
ये भी वन क्वार्टर शायद चार आना के बराबर।
हाँ, ये देख रहे हैं यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक पैसा, यानी कि रुपए का सौवां भाग यहाँ पे लिखा हुआ है और 1964 ईस्वी का है ये। तो ये मैं बता दूं कि ये मंदिर के बारे में, जिस मंदिर के बारे में आप सबों से मैं चर्चा करूंगा, उस मंदिर का ये ऐतिहासिकता का प्रमाण है, जहां पे भक्त आते थे उस समय भी, भी और चढ़ौना के रूप में ये सब पैसा भगवान को चढ़ाते थे। खास करके अब मैं बता दूं आपको, अब चलते हैं हम लोग थोड़ा सा उस मंदिर के पास, जिस मंदिर के बारे में जब आप जानेंगे तो आपको भी आश्चर्य होगा। चलिए भैया, हम आते हैं सब लोग थोड़ा मंदिर का दर्शन करके एक बार पुनः। ये वही मंदिर है और इस मंदिर के बारे में जैसा पुजारी जी के द्वारा और यहाँ के जो लोग हैं उनके द्वारा जानकारी मिली कि लगभग 1200 साल पुराना ये मंदिर है। और कुछ दिन पहले जब इस मंदिर का मरम्मत नहीं हुआ था उस समय जो इसका तस्वीर था वो आपके सामने स्क्रीन पे चल रहा होगा। उस ईंट को देखिए, उस समय का जो ईंट था और उस ईंट से इस मंदिर का निर्माण हुआ था। खास करके इस मंदिर में कहीं कोई आ, सीमेंट छोर ये सब नहीं लगाया गया है।
नहीं, कहीं का प्रो इस मंदिर के ढांचा निर्माण में जो मंदिर का गर्भगृह है उसमें कहीं भी कोई भी ईंट नहीं, कोई भी सीमेंट नहीं, कोई भी छड़ नहीं, कोई भी पिलर नहीं या पिलर नुमा कोई चीज़ नहीं बना हुआ। और लगभग पचास इंच मोटा इसका दीवार है और बिस्किट जी मोटा दीवार है, एकदम इतना दीवार है।
पचास इंच मोटा दीवार है।
और कुछ एक अलग गोंद टाइप से वो बनाया हुआ। और गुम्बद जब मरम्मत में करवा रहा था तो गुम्बद जब साफ कर रहे थे मिस्त्री, तो साफ करते करते वो जब गुम्बद अपने स्वरूप में आया, जो उसका असली रूप था, उस पर लेप टाइप का तीन लेयर चढ़ा हुआ था।
जी जी
एक पीले रंग का था, एक मिट्टी कलर का था और एक और लेप था, उस पर लेप चढ़ा हुआ था। और ईंट भी जोड़ा गया है तो इतना मोटा मोटा उसमें पेस्ट टाइप का कुछ लगाया गया। दीवार निर्माण के बाद फिर उसमें एक कोटिंग किया गया है और फिर ईंट जोड़ा गया है। और इसका गुम्बद जो है, ऐसे महंत जी बताते हैं बारह सौ साल पुरान, लेकिन ये गुम्बद देखने पे भी पता चलता है यह मुगल कालीन गुम्बद है, क्योंकि मंदिर के कंस्ट्रक्शन से पता चलता है उस टाइम में मस्जिद नुमा ही गुम्बद बनता था।
अच्छा अच्छा, जी जी जी।
और गुम्बद में कहीं भी सिर्फ ईंट का प्रयोग किया गया है। ईंट को रखिए हाफ इंची एक ईंट को आगे करके, फिर हाफ इंची एक ईंट को आगे करके गुम्बद बनाया। गुम्बद में अभी भी इतनी मजबूती है सो बताया नहीं जा सकता है कितनी मजबूती। अभी का बिल्डिंग गिर जाता है और ये अभी भी यह शिव या शिवालय उसी शान से खड़ा है और बाबा का आशीर्वाद है।
इसमें थोड़ा भी छौर वगैरह का प्रयोग नहीं किया गया है।
कहीं नहीं, कहीं भी कोई भी लोहा का कोई भी प्रयोग नहीं किया गया है। और गुम्बद के ऊपर आप कैमरामैन से कहिएगा दिखाएंगे, वो जो त्रिशूल लगा हुआ है वो जब से मंदिर है बारह सौ साल पुराना वो त्रिशूल है बाबा के ऊपर, और अभी भी उस त्रिशूल में वही चमक है, उसी शान और धर्म का प्रचारक के रूप में वो त्रिशूल खड़ा है।
जी जी जी। जी जी जी। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, अद्भुत। मतलब मैं मैं बता नहीं सकता हूं यहाँ के महिमा के बारे में। सबसे यहाँ पे जो भोलेनाथ की कृपा है वो भी अद्भुत है और कहीं कोई स्थापित किसी लोगों के द्वारा नहीं किया गया है। यहाँ पे जो शिवलिंग है वो साक्षात स्वयं प्रकट हुए थे। वो शिवलिंग अभी भी मौजूद है जहां पे भक्त आते हैं पूजा अर्चना करने के लिए और आशीर्वाद लेने के लिए। गुंजन भैया, आप बताएंगे यहाँ के बारे में कि कैसा व्यवस्था है इस मंदिर का?
कैसे ये मंदिर चल रहा है, यहाँ पे पूजा पाठ कैसे होता है?
देखिए, मंदिर तो चल रहा है, महंत जी हैं, इन्हीं के पूर्वज मतलब शिवालय में इन्हीं के पूर्वज लगे हुए हैं आदिकाल से, और जो भी यहाँ पुजारी होते हैं वो अपना सर्वस्व समर्पण शिव के चरणों में कर देते हैं। तो मंदिर चलता है, भक्तों से ही चलता है। कुछ पहले महंत जी थे, उसके बाद न्यास बोर्ड ने इसको ले लिया और उसके बाद न्यास बोर्ड की कमेटी बनी, उसके बाद और ज, मंदिर के पास ज़मीन भी बहुत ज़्यादा है, लगभग पच्चीस तीस बीघा है, एग्जैक्ट नहीं मालूम है हमको, लेकिन पच्चीस तीस बीघा से ज़्यादा ज़मीन है।
अच्छा, 25-30 बीघा जमीन है।
और जी अब अभी भी है, प्रेजेंट में भी है ज़मीन। चौक से शुरू करिएगा तो नदी के तट तक केवल और केवल ये नीलकंठ महादेव का ही ज़मीन पड़ता है। बीच में एक आध दो कहीं कहीं है, दूसरे लोगों का है बस, लेकिन पूरा ज़मीन इस शिवालय का ही है। तो उसी से चलता है। लेकिन ट्रस्ट अब क्या कर रही है नहीं कर रही है तो हम नहीं बता सकते हैं, क्योंकि वो तो देखने की चीज़ है। जब से ट्रस्ट लिया और केस चल रहा है, महंत जी अपने पक्ष से सरकार को दलील दे रहे हैं और कमेटी अपने पक्ष की दलील दे रही है, वो सरकार और कोर्ट का फैसला, उससे हमको कोई लेना देना नहीं है। लेकिन बात रही मंदिर की पूजा अर्चना की, तो बाबा का ऐसा महिमा है कि अनेकों भक्त इनके ऐसे हैं कि कोई घी दे जाते हैं, कोई बत्ती दे जाते हैं, कोई अगरबत्ती दे जाते हैं, कोई यहाँ के लिए प्रसाद दे जाते हैं। और बाबा का ऐसा नीलकंठ महादेव का महिमा है, आज तक पूजा के लिए बाबा के यहाँ, क्योंकि ये तो सबको देने वाला है, इसको कौन दे सकता है, लेकिन बाबा के पूजा के लिए आज तक कोई भी सामग्री नहीं कम हुई है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
और मंदिर की स्थिति आप देख ही सकते हैं कैसी है। सो
बिल्कुल। आप पुजारी जी, ट्रस्ट बोर्ड ने आ, आ, मंदिर के जितने भी संपत्ति थे, जो भी जमीन जायदाद थे, वो अपने अंदर ले लिया, तो क्या उसके द्वारा कुछ व्यवस्था मंदिर के लिए किया गया है या किया जा रहा है?
कुछ नहीं कुछ नहीं नहीं, कभी नहीं। 2009 से कोई कोई व्यवस्था नहीं है ट्रस्ट की तरफ से मंदिर का, कुछ नहीं दिया है, कुछ भी नहीं, अभी तक कुछ भी नहीं मिला है।
मतलब कुछ भी नहीं दिया जा रहा है मंदिर के विकास के नाम पे, कुछ भी नहीं हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, इसके बारे में आप पता किए?
2009 में कमेटी बना, 2009 में कमेटी बना, कमेटी 2023 तक अब तक चल रहा है।
हाँ,
हाँ। कमेटी के अंदर में सारा ज़मीन है, लेकिन मंदिर के विकास के नाम पर बाहर में एक ठो रूम बनवाया है और बाकी के अंदर में जो बरामदा बना है ये पुराना दीवार पे ही पिलर खड़ा करके दे दिया है, जबकि छत डैमेज आप ऊपर चढ़ के देख सकते हैं और रेसाता भी है। तो इस कमेटी में जितना भी सदस्य है कभी एक लोटा जल लेके पूजा अर्चना करने आता नहीं है, लेकिन वैसा लोग को इसमें वैसा वैसा लोग है कमेटी में जो कभी भगवान से आस्था से जुड़ा हुआ लोग है ही नहीं।
मतलब उस कमेटी के जितने भी सदस्य हैं वो गांव के हैं या मतलब कहाँ के हैं वो लोग?
वो गांव के ही हैं, लेकिन पूजा अर्चना में उनका कोई अथी नहीं है। पूजा अर्चना करने नहीं आते, नहीं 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 नहीं, कोई नहीं आते हैं।
अच्छा, पूजा पाठ करने के लिए वो लोग नहीं आते हैं? नहीं आते हैं। अच्छा,
साल भर में एक बार आते हैं शिवरात्रि में घूम के देखने के लिए। अब मान लीजिए इससे पहले जो सोमवारी गया है उसमें कोई व्यवस्था नहीं था, दो चार लाइट था। अब उस कमेटी के लोग क्या करते हैं, जैसे ज़मीन का जो ठेका हुआ वो अभी चलता है पाँच सौ सात सौ रुपये, लेकिन वो आगे जाके शो करते हैं जो ये तीन सौ रुपये इकट्ठा ज़मीन चल रहा है। अब सोच सकते हैं तीन लाख रुपये सालाना मंदिर का इनकम है, ऐसे उसको बोल बोला जाता है उन लोगों के। हाँ, तो वो बोलते हैं जो तीन लाख रुपया सालाना है तो बयालीस लाख रुपया हुआ दो हज़ार नौ से लेके अभी तक में।
तो उसमें खर्च कितना किया, अभी पैसा बचा कितना है, और जो पैसा बचा है उससे मंदिर का विकास करे। देख सकते हैं समाधि घर है, आइए आपको दिखा देते हैं। देखिए ये समाधि घर है। पहले ये देख लीजिए, जितने आज तक जितने संत महात्मा यहाँ के महंत हुए हैं उन लोगों का ये पिंडी बना हुआ है। तो सबसे पहले वहाँ कोना में जो थे हैं उनका नाम है गजेंद्र भारती, और जो इससे पहले मेरे दादाजी से पहले जो महंत थे उनका नाम था राम लखन भारती, जो ये ये हुए।
इधर इधर से इधर से।
और इनके उधर जो है वो सुखदेव गिरी महंत का पिंडी है। बाकी के इन लोगों महात्मा का नाम नहीं जानते हैं। जो तीन तरह का था, एक था पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और एक था नौ पाषाण काल। तो ये मंदिर नौ पाषाण काल का है, जो पंचानवे सौ वर्ष पुराना मंदिर है,
मतलब नवपाषाण काल के युग से मंदिर है ये।
का ही मंदिर है। हाँ हाँ, तो पंचानवे सौ वर्ष पुराना मंदिर है।
अरे वाह।
कहा गया है कि पाषाण काल में जो लोग कोई भी पालतू जानवर को लेते थे ना, तो उनके साथ ही उनको दफनाया जाता था। तो एगो सामने बगधरू बाबा हैं, वो बाघ को पकड़ के समाधि लिए हैं। इससे पता चलता है कि ये मंदिर नौ पाषाण काल का है। और प्लस में कमेटी जितना मठ का इनकम है वो कमेटी अपने अंडर रखता है।
अच्छा ये बारिश की पानी चू रही है क्या?
पर हाँ, ये बारिश की पानी है और ये पूरा तरह से डैमेज है, कभी भी लोग इसमें चपा सकता है। लेकिन मंदिर के नाम से जितना भी पैसा जमा है उसको कमेटी खर्च करना चाह नहीं रही है। वो आप देख रहे हैं ये मंदिर का नतीजा। और बाहर में चलिए और दिखाते हैं आपको। ये सब मंदिर का है, देख लीजिए कैसा स्थिति बना हुआ है मंदिर का।
एक अच्छा ये सब मंदिर का है।
ये हाँ, ये सब मंदिर का ही है, ये पूरा देख लीजिए कैसा जर्जर स्थिति है। कुछ पुराना चीज़ आपको दिखाते हैं।
हम्म हम्म हम्म
पहले इसमें पहले स्टोर रूम था ये।
हम्म।
जब महंत जी थे तब ये स्टोर रूम हुआ करता था। उस समय में खेती के लिए लोग हल का यूज करते थे। तो हल है, इसको कहा जाता है मथानी। मथानी जो घी मक्खन मारने के लिए इसका उपयोग में लाते थे मथानी, जो कि अब ये यादगार के ही रूप में बचा है। बाकी आप देख रहे हैं जो मंदिर का पूरा से पूरा विकास नहीं बल्कि विनाश कर दिया गया है। जितने भी मठ में हमारे अंदाज से जितने भी मठ में कमेटी लगा है, कोई भी मठ विकास के रास्ता पे है नहीं। काहे कि इसमें एक ठो कोषाध्यक्ष हैं, उनको हम पूछे जे आप दो हज़ार नौ से कमेटी में हैं तो आप बताइए जे मंदिर में टोटल ज़मीन कितना है। तो बोले हमको पता नहीं है। हम बोले कितना ज़मीन जोत में है, कितना ज़मीन पड़ती है, कितना ज़मीन में मंदिर है, वो आपको पता है? तो बोले नहीं पता है। तो जब आपको मंदिर के बारे में पता नहीं है तो आप कैसे बन गए कोषाध्यक्ष? जो आदमी जानकार रहेगा उसी को वो पोस्ट पर देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अब हम गांव के लड़का को उठा के ऑपरेशन सर्जरी रूम में तो भेज नहीं सकते हैं। जिसको पता रहेगा सर्जरी करना वही ना सर्जरी करेंगे। तो ये मंदिर में जितने जो लोग हैं वो आस्था से जुड़े हुए लोग हैं नहीं, लेकिन मंदिर के अंदर वो पड़े हैं, इसीलिए मंदिर का विकास नहीं विनाश हो रहा है। एक लोग हैं वो बोलते हैं कि इधर बांस का पेड़ है, वो बोलते हैं कि जब बांस को कटवा के यहाँ पर पोखरी बनवा देंगे, इसमें मछली पालन होगा। आप बताइए जो धर्म स्थल में मछली पालन हो सकता है?
संभव ही नहीं है, संभव ही नहीं है।
तो ये सब हाँ, तो कमेटी का जितना भी लोग है वो विकास कर नहीं रहे हैं बल्कि विनाश कर रहे हैं। और समाज के भी कुछ लोग हैं जैसे गुंजन बाबू और समाज से भी लोग हैं, इन लोगों से पूछ लीजिए। और बिना आमदनी के यहाँ पे रात दिन चौबीसों घंटा रह के भगवान का सेवा करते हैं। जो दयालु दाता आते हैं, जो कुछ देते हैं, उसी से मंदिर चल रहा है। फिलहाल में कमेटी एक पैसा भी मंदिर में दे नहीं रहा है।
अच्छा, अभी जो ये रंगाई पुताई हुआ या पैटिंग वगैरह हुआ, ये सब कौन करवाया?
जितना जितना रंगाई पट, जितना पेंट हुआ है, रंगाई पुताई हुआ है, वो सब गुंजन बाबू करवाए हैं।
अच्छा, वो अपने कोष से करवाए,
हाँ, वो अपने कोष से करवाए हैं। लेकिन इस पे भी एक तो और बात है, जो इस पे भी लोग क्या करते हैं, कमेटी के कुछ भाउचर बना के वहाँ जमा कर देते हैं जो कमेटी करवाया है, जबकि कमेटी करवाता नहीं है।
मतलब करवाएंगे कोई और लोग और वाउचर पास करवाने के लिए कोई और लोग।
और हाँ, कोई और लोग जाएंगे। जैसे मंदिर के अंदर टाइल्स लगा हुआ है, वो भी टाइल्स बोलेंगे जो हम ही कमेटी करवा दिया है। जैसे घंटी बार में लगा हुआ है, एक तो मुनमुन बाबू बगल के ही हैं, वो लगवाए हैं, लेकिन कमेटी कोई विकास करता नहीं है। इनार था, इनार टूट गया, जबकि इनार का जीर्णोद्धार होना बहुत ही जरूरी है समय के अनुसार। लेकिन गौशाला था बाहर में, गौशाला को तोड़ दिया गया, तो ये पूरा विनाश रहा। और समाज के लोग हैं, इन लोगों से पूछ लीजिए, यहाँ हम 24 घंटा सेवा भगवान का करते हैं, लेकिन इन लोगों के ही दिए हुए पर ये मंदिर चल रहा है। फिलहाल में ट्रस्ट से एक रुपया भी नहीं मिल रहा है, जितना मंदिर का संपत्ति है वो कमेटी के अंदर में है।
देखिए, बहुत बड़ा दुर्भाग्य की बात है कि यहाँ के कुछ लोग जो इसी समाज के हैं, इसी गांव के हैं, और वो सभी लोग कमेटी में हैं और कमेटी में होने के बावजूद मंदिर की ये दुर्दशा है, लेकिन शायद आपको दिखता नहीं है। दूसरा नंबर चीज कि आप इसमें भ्रष्टाचारी करने का सोचते हो, भाई एक बार भगवान से भी डरिए, और जो उनका खाता है ना, कभी उसका बरकत नहीं हो सकता है, ये बात आप याद रखिएगा। जो भी लोग भगवान का लूटने का कोशिश करते हैं, मैं आपको चेतावनी दे दूं कि आपकी बरकत कभी नहीं हो सकती है, आपके विनाश के अलावा कुछ भी नहीं होगा। अगर दो रुपया भगवान के नाम पे भगवान के काम में आप लगा नहीं सकते हैं तो आपको लेने का अधिकार नहीं है। और मैं सरकार से भी निवेदन करना चाहता हूं, यहाँ के सीओ साहब से निवेदन करना चाहता हूं, आपके अंचल का ये जगह है और आपके अंचल में ये मंदिर है, आप इसका देखरेख करते हैं तो इस तरह से काम हो रहा है। जब अगर नहीं संभलने वाला होता है तो न्यास बोर्ड में लेना नहीं चाहिए। मंदिर के पास समझ लीजिए कि इतनी बड़ी संपत्ति है, उसके बावजूद भगवान को पूजा हो उसके लिए भी यहाँ पे कोई व्यवस्था नहीं है। इसका क्या मतलब होता है? और अगर आप लोग इसके लिए नहीं आगे बढ़िएगा तो ये समाज के लोग, ये युवा लोग देख रहे हैं ना, ये कोई छोड़ने वाले नहीं है, बकसने वाले नहीं है। जिस तरह से आस्था के साथ अभी पूजा पाठ कर रहे हैं, उसी आस्था के साथ भगवान के संपत्ति के लिए भी ये लोग लड़ेंगे और मैं भी इनका साथ दूंगा, ये मैं कह देता हूं। देख रहे हैं, तमाम युवा लोग जो हैं, ये सभी लोग आए हुए हैं यहाँ पे केवल और केवल भगवान का जो है, भगवान के प्रति जो इनका आस्था है उसका रक्षा करने के लिए लोग यहाँ पे आए हुए हैं और अभी कर भी रहे हैं। क्या नाम क्या हुआ आपका? ये आपका घर यही है?
केशव कुमार चौधरी। हाँ यहीं।
क्या स्थिति है इस मंदिर का, आप देख रहे हैं और इसके लिए आप लोग क्या कर रहे हैं?
स्थिति तो देखिए जो भी जो भी कुछ होना चाहिए ट्रस्ट के पास चला गया कुछ भी यहाँ तो मिलता नहीं है जो यहाँ सामाजिक आदमी जो देते हैं वही से पूजा पाठ।
मैं निवेदन करना चाहूंगा यहाँ के जो पदाधिकारी हैं, और जिनके चाहने से इस मंदिर का उचित विकास हो सकता है, भ्रष्टाचारी नहीं उचित विकास हो सकता है। तो आप अपने अनुसार ही देखिए कि जो जैनून यहाँ पे काम होना चाहिए, खास करके मंदिर का विकास होना चाहिए, यहाँ से जो कुछ भी इनकम हो रहा है यहाँ की संपत्ति से, और उससे जो मंदिर का विकास होना चाहिए। प्लीज आपसे मैं हाथ जोड़कर विनती करता हूं, ये सही नहीं हो रहा। आप समझिए कि 2009 से ये ट्रस्ट के अंदर है, कमेटी बनी हुई है, इनकम भी हो रहा है, लेकिन उसमें भी भ्रष्टाचारी है। तो भगवान के साथ कम से कम भ्रष्टाचारी ना करे, भगवान से कम से कम डरे, इन्हीं पे सब कुछ है। बस आज इतना सा निवेदन है, बाकी आगे क्या होता है मैं निश्चित रूप से आप सब उससे साझा करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।